ठंडियों में paya खाने का अलग ही मज़ा है और हैदराबाद की गलियों में मिलने वाला ये फेमस malai paya अगर मिल जाए तो फिर किसी का भी दिल ललचा जाएगा। तो बनाते हैं आज malai paya की रेसिपी। तो सबसे पहले पाए को पका लेते हैं। तो इसके लिए प्रेशर कुकर में डाल लेते हैं दो बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी से इस रेसिपी का फ्लेवर बहुत उठकर आता है। आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं। अब खड़े मसालों में इसमें डालेंगे एक बड़ी काली इलायची, चार हरी इलायची, एक जावित्री का टुकड़ा, आधा चम्मच काली मिर्च, एक तेज़ पत्ता और एक चम्मच है ज़ीरा। ये खड़े मसालों को डालकर मीडियम फ्लेम पर घी में फ्राई कर लेते हैं। इनका सारा फ्लेवर रिलीज हो जाए, इसके बाद इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप की हुई। अब प्याज को भी घी में फ्राई कर लेते हैं, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए इसके ऊपर। प्याज फ्राई हो जाए, इसके बाद हम डाल देंगे इसमें paya. ये चार paya है छोटे टुकड़ों में कटे हुए। पाए के साथ डाल देंगे एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। छः हरी मिर्च, बारह लहसुन की कलियां और दो इंच का अदरक का टुकड़ा लेकर मैंने ये पेस्ट बना लिया है। नमक डाल लेंगे एक चम्मच भरकर। फ्लेम को हाई कर लेंगे और पाए को हम अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। पाए को हाई फ्लेम पर करीब तीन से चार मिनट के लिए हमें भून लेना है। अब इसमें डाल देते हैं तीन कप भरकर पानी। हाई फ्लेम पर इसमें अच्छा सा एक बॉईल आ जाने देंगे। जैसे ही पानी में उबाल आ गया, हम फिर से एक बार पाए को सभी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे। हाई फ्लेम पर जैसे ही एक सीटी आ जाए, इसके बाद हमें चालीस से पैंतालीस minute medium to low flame पर इस पाए को पका लेना है। paya जब तक पक रहा है तब तक ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए बारह दाने लेंगे पिस्ता के, छः से सात है काजू, छः से सात बादाम और एक दो इंच का छोटा टुकड़ा नारियल का है जिसे मैंने पतले पीसेस में काट लिया है। ये सारे ड्राई फ्रूट्स ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसमें मैं तीन चौथाई कप पानी डाल रही हूँ। पानी थोड़ा ज़्यादा इसमें लेंगे हम। अब ये सारे ड्राई फ्रूट्स को एकदम बारीक हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेते हैं। ये ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट बनकर रेडी हो जाए, इसके बाद हमें इसे छान लेना है। छानने से पाए की ग्रेवी एकदम स्मूथ और क्रीमी बनकर रेडी होगी। तो स्ट्रेनर में ये सारा छानने के बाद थोड़ा सा पानी इसमें और डाल देते हैं ताकि बचे हुए जूसेस हैं वो भी सारे निकल आए। तो ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट बनकर रेडी है, इसे साइड में रखेंगे। अब पाए की तरफ आते हैं। paya पककर रेडी हो गया है, ढक्कन हटा लेंगे। ये सारे पाए के पीसेस को हम निकाल लेंगे एक बोल में और बाकी की जो यखनी है इसमें से खड़े बड़े गरम मसाले जो हैं वो निकाल लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैं तेल ले रही हूँ, आप चाहें तो फिर से इसमें घी डाल सकते हैं। तो दो बड़े चम्मच भरकर तेल ले लेंगे और इसमें चार हरी इलायची डालना है, खोल कर डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छी तरह से रिलीज़ हो जाए। प्याज डाल लेते हैं दो मीडियम साइज़ की बारीक चॉप की हुई। प्याज को फ्राई करेंगे। यहाँ पर प्याज का हम कलर नहीं चेंज करेंगे, ये अच्छी नर्म मुलायम हो जाए तब तक हम प्याज को फ्राई कर लेते हैं। प्याज फ्राई हो जाए इसके बाद हम इसमें बचा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल लेते हैं।
सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए करीब दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। मसालों का कच्चापन चला जाए, इसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट का जो मिक्सचर बना हुआ है वो डाल देते हैं करीब आधा कप, बाकी का हम बचा लेंगे। और थोड़ी सी यखनी भी इसमें डाल देते हैं करीब आधा कप। पाउडर मसाले में इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर भुना कुटा हुआ ज़ीरा, दो चम्मच डाल देंगे धनिया का पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच भरकर डाल लेंगे कसूरी मेथी। अब मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को चलाते हुए हमें इस मसाले को भून लेना है। लगातार चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट के लिए हमें भून लेना है। इस तरह से सारे मसालों का कच्चापन चला जाएगा। मसाला अच्छी तरह से भून जाए, इसके बाद बचा हुआ जो ड्राई फ्रूट का पेस्ट है ये सारा इसमें डाल देंगे। बची हुई जो यखनी है पाए की ये सारी इसमें डाल देंगे। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर ये सारी चीज़ों को चलाते हुए हमें पका लेना है। दो से तीन मिनट के लिए अब ये ग्रेवी को बॉईल होने देना है। तो मलाई पाए की ग्रेवी बनकर रेडी है। अब सारा paya इसमें डाल देते हैं। paya डालने के बाद अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। बीच बीच में चलाते हुए करीब सात से आठ मिनट के लिए अब इसे ढककर हम मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेंगे। ढक्कन हटाने के बाद इसमें मलाई डाल लेते हैं। तो मैं फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ एक चौथाई कप। साथ ही थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते भी डाल लेते हैं। अब अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करना है। मलाई डालने के बाद हमें पाए को ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। अच्छा सा इसमें बॉयल आ जाए, इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देते हैं। मलाईदार बेहद लजीज हैदराबादी स्टाइल का malai paya बनकर रेडी हो गया है। इतनी लजीज और मज़ेदार ये रेसिपी बनती है कि आप इसे बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे। अपनी मनपसंद साइड डिश के साथ ये मलाई पाए की रेसिपी को आप सर्व कर लीजिए।